दोस्तों, अभी हम एक स्कूल में हैं और स्कूल को देखकर एक बात याद आ रही है, जो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके अंदर जिज्ञासा होती है, लालसा होती है कि हम भी स्कूल जाएं, पढ़े लिखे, अच्छा आदमी बने। लेकिन ये गरीबी है ना, बहुत सारे बच्चे को बर्बाद करके छोड़ दिया है। वो चाहकर भी स्कूल नहीं आ पाते हैं। उनके अंदर जिज्ञासा है पढ़ने की, लेकिन वो चाहकर भी नहीं आ पाते हैं, सिर्फ और सिर्फ गरीबी के कारण। लेकिन सरकार तो सारी सुविधा दी हुई है, स्कूल है, बच्चे स्कूल आ सकते हैं, पढ़ सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता है। आखिर क्यों? इसका जवाब हमारे साथ एक भैया हैं, उनसे हम जानेंगे। तो चलिए हम डायरेक्ट उन्हीं से बात करते हैं। भैया, सबसे पहले KAR News में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
आ, भैया, अभी हम लोग स्कूल में हैं और बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनके मन में होता है जो हम भी स्कूल जाएं, लालसा होता है, लेकिन वो चाहकर भी स्कूल नहीं आ पाते हैं क्योंकि वो ढंग से खा नहीं पाते हैं, तो स्कूल कहाँ से जाएंगे। तो इस पर आपकी क्या राय है, जो सरकार सारी सुविधा तो दी हुई है, फिर भी वो स्कूल क्यों नहीं आ पाते हैं?
देखिए, इसका इसका जो है सबसे बड़ा वजह जो है ना बेरोज़गारी है।
हम्म, हम्म,
और बेरोज़गारी इसलिए है क्योंकि देखिए बिहार जो अभी बिहार में अभी हम लोग हैं, बिहार के समस्तीपुर डिस्ट्रिक्ट में हैं, तो यहाँ जो बेरोज़गारी जो है सबसे बड़ी समस्या है।
हम्म, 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 हम्म,
और बेरोज़गारी के कारण जो है बच्चे यहाँ स्कूल तक स्कूल के दहलीज तक पहुँच नहीं पाते हैं।
हम्म,
उनके उनके मन में बहुत सारी लालसा रहती है कि हम भी इतने अच्छे स्कूल में आए, पढ़े लिखे और अन्य दोस्तों के साथ खेलें और इस स्कूल में पढ़े जैसे अन्य बच्चे पढ़ते हैं, लेकिन वो पढ़ नहीं पाते हैं, वो ऐसा नहीं कर पाते हैं।
हम्म, हम्म,
इसके इसका कारण है बेरोज़गारी, क्योंकि उनके मान लीजिए कि उनके पापा हैं, अकेले हैं और घर में ग्यारह सदस्य हैं या पंद्रह सदस्य हैं, तो उन एक व्यक्ति पंद्रह सदस्य को चलाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है।
हम्म, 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 हम्म,
और यहाँ बिहार में तो रोज़गार है नहीं, तो उनके पिता कहीं अलग जा कर के काम करते हैं, जैसे मध्य प्रदेश, एमपी, दिल्ली या अन्य स्टेट में जा कर के काम करते हैं, उसके वहाँ रहने में भी खर्च हो जाता है, तो उनका आमदनी जो है कम हो जाता है और खर्चा बहुत अधिक बढ़ जाता है।
हम्म, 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 हम्म। हाँ ठीक है, बिल्कुल सही कह रहे हैं, रोजगार नहीं है, बेरोजगारी है बहुत लोग, लेकिन सरकार तो फ्री में पढ़ा रही है बच्चों को, सरकारी स्कूल है, फिर क्यों नहीं आते हैं?
देखिए, सरकारी स्कूल है, लेकिन सरकारी स्कूल है लेकिन उस ढंग से जो है ना सरकारी स्कूल में अभी देखिए तो पढ़ाई नहीं हो पाती है।
हम्म, हम्म,
पढ़ाई जो पढ़ाई का जो लेवल है वो नहीं हो पाता है।
हम्म,
शिक्षक हैं, सारा कुछ है, सुविधा है, मध्याह्न भोजन का, मिड डे मील का व्यवस्था है, सारा कुछ है, स्कूल एकदम चमचमाती हुई मिलेगी सारी जगह।
हम्म, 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 हम्म,
लेकिन क्या है कि उसमें कुछ शिक्षक हैं जो अपने कर्तव्य का निर्वहन करते हैं, लेकिन कुछ अधिकतर, कुछ ही, लेकिन अधिकतर शिक्षक क्या है कि आते हैं, अपना सैलरी उठाते हैं, अटेंडेंस करते हैं, अपना मस्ती में अपना अपने में मगन रहते हैं।
हम्म,
तो यहाँ शिक्षा का स्तर जो है, लेवल जो है ना, बहुत नीचे गिर, गिरते जा रहा है। तो इसके कारण बच्चे आते हैं, लेकिन आते हैं सिर्फ खाना खाने के लिए, आते हैं, खाना खाते हैं और चले जाते हैं, पढ़ाई उनको मिल नहीं पाता है।
हम्म, हम्म,
तो शिक्षा का स्तर उनको जो मिलना चाहिए बच्चे को, गरीब बच्चे को, वो मिल नहीं पाता है।
हम्म,
तो इसके इसका जो अहम कारण है सरकारी स्कूल में सुविधा तो सरकार देती है, सही बात है, लेकिन उस सुविधा का सही से पालन नहीं कर पाते हैं लोग, शिक्षक लोग।
हम्म। तो तो इसमें गलती किसकी है?
गलत
टीचर की गलती है या पेरेंट्स की भी गलती हो सकती है? अगर टाइम टाइम पर पेरेंट्स स्कूल में आके पूछे जो मेरा बच्चा क्या पढ़ रहा है नहीं पढ़ रहा है, तो हो सकता है स्कूल बेहतर तरीके से फिर से टीचर पढ़ाना शुरू करे, लेकिन ऐसा होता नहीं है ना।
देखिए, होता है, आता है, बच्चे को भेजते हैं पेरेंट्स, लेकिन कुछ ऐसे जैसे कि शिक्षा का अभाव, शिक्षा का अभाव है, गार्जियन जो है शिक्षा के अभाव में भी नहीं भेजते हैं कि जाएगा बच्चा पढ़ेगा, दस रुपया उसमें खर्चा होगा, तो वहाँ है।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन कुछ पेरेंट्स ऐसे भी हैं जो भेजते तो हैं, पढ़ने तो आता आता है बच्चा, लेकिन शिक्षा के अभाव में, जैसे कि सिस्टम व्यवस्था के अभाव में नहीं हो पाता है।
हम्म।
कुछ शिक्षक अपने मन से पढ़ाते हैं और कुछ ऐसे भी हैं जो नहीं पढ़ाते हैं।
हम्म।
तो शिक्षा का स्तर अभी जो है आ, सरकार के द्वारा एक फैसला जो लिया गया है, जैसे कि BPSC के हाथ में दे दिया गया है, जो भी शिक्षक हैं उनको BPSC कंडक्ट करवाएगी परीक्षा।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये जो है सरकार का ये निर्णय कुछ सही भी है और कुछ गलत भी है।
हम्म।
गलत इसलिए क्योंकि जो बच्चे गरीब तबके के थे, जो सीटेट क्वालिफाई किए हुए थे, तो उनको जो है सीटेट क्वालिफाई किए हुए थे, बहुत मेहनत से किए हुए थे, तो ऐसा करना था सरकार को कि वो जो पिछले वाले जो सीटेट वाले क्वालिफाई थे उनको छोड़ देना चाहिए था और आगे से ऐसा नियम बनाना था कि जो आगे से जो सीटेट क्वालिफाई करेंगे उसके बाद उसका BPSC जो है BPSC के द्वारा कंडक्ट करवाएगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये ये जो है ये तो बहुत ही बहुत अच्छा है, बेहतर है।
हम्म। हम्म। इससे इससे बच्चे को क्या फ़ायदा?
कुछ हद तक बच्चे को फ़ायदा ये होगा कि गरीब तबके के लोग हैं जिनके माता पिता पढ़ाने में असक्षम हैं, सक्षम नहीं हैं, तो वो बच्चे जो आएंगे स्कूल तो उनको अच्छे शिक्षक मिलेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
BPSC कंडक्ट करवाएगी तो वो तो अच्छे से एग्जाम लेगी, अच्छे शिक्षक आएंगे, तो स्वाभाविक है अच्छे शिक्षक आएंगे तो अच्छा से पढ़ाई होगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो पढ़ाई होगा तो गरीब गरीब बच्चा का इसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, गरीब बच्चा का फ़ायदा होगा और गरीब गरीब बच्चे पढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे, ये होगा।
आ, क्या लगता है जो माँ बाप अपने बच्चे को काम काज के लिए खेत खलिहान भेज देते हैं, स्कूल नहीं आ पाते हैं, तो इसके पीछे कारण क्या हो सकता है?
ये बोल बोले ना पहले ही कि मतलब इसके पीछे एक ही कारण है, रोज़गार।
हम्म।
बिहार में रोज़गार होगा तभी वो, जैसे कि अभी समस्तीपुर में, बिहार के समस्तीपुर में दो दो मिलें हैं, बहुत सारे मिलें हैं, जैसे चीनी मिल हो गया, जूट मिल हो गया, तो वो अच्छे से चल नहीं पाता है।
हम्म। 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 हम्म।
सरकार इन इन सबों पर ध्यान देगा और रोज़गार उत्पन्न करवाएगा अगल बगल में, तो क्या होगा कि बच्चे बच्चे के पेरेंट्स जो है काम रोज़गार भी करेंगे और शाम में आएंगे तो उसका मतलब कि अच्छे से देख रेख में पढ़ाई भी कर, करवा पाएंगे।
हम्म।
अगर उनके पेरेंट्स रहते नहीं हैं यहाँ तो बच्चा क्या होता है कि इधर उधर घूमने लगता है, पढ़ नहीं पाता है, सही सही दिशा निर्देश उसको नहीं मिल पाता है, तो ऐसे बच्चे पढ़ नहीं पाते हैं।
सही बात है, सही बात है।
और ये भी कारण है कि मतलब मान लीजिए कि किन्हीं के पिता नहीं है, पिता नहीं है तो घर में तीन चार भाई बहन हैं और उनकी उम्र मान लीजिए चौदह वर्ष है, तो उनसे छोटे छोटे जो बच्चे हैं उनके भरण पोषण पालन पोषण के लिए उनको मजदूरी करना पड़ता है।
हम्म,
विवश होकर के परिवार चलाने के लिए मजदूरी करते हैं, जाते हैं, काम करते हैं, ठेला चलाते हैं।
हम्म,
हम तो ऐसे ऐसे लड़के को देखे हैं जो जिनका उम्र छः आठ साल है, दस साल है, ऐसे ऐसे लड़के को ठेला चलाते हुए देखते हैं। ठेला चला करके वो भी उसका वज़न मान लीजिए कि होगा लगभग बीस बाईस के जी, लेकिन वो उस ठेला पे लगभग कुंटलों जो है दस कुंटल पंद्रह कुंटल भी लाद करके, अनाज लाद करके ले जाते हुए, खींचते हुए देखते हैं, ऐसे ऐसे लोग भी देखते हैं। तो ये है।
आ, दोस्तों सबसे बड़ी बात है ना, अगर लोग शिक्षित रहे ना बिहार में तो अपने बच्चे को भी पढ़ने भेजेंगे। और राहुल जी ने बहुत अच्छी बात कही है, बेरोजगारी जब तक ख़त्म नहीं होगा ना तब तक बच्चे भी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। गरीबी के कारण बच्चे स्कूल नहीं आ पाते हैं और गरीब जब तक पेट ही नहीं भरेगा तब तक वो स्कूल आकर करेंगे क्या? जब पेट में कुछ खाने को नहीं रहेगा तो स्कूल में पढ़ने में मन लगेगा क्या? तो सबसे पहले गरीबी ख़त्म होनी चाहिए और गरीबी तब ख़त्म होगी जब रोजगार आएगा, जब आदमी रोज नौकरी करेगा तब ख़त्म होगी। तो हम दोनों की बातचीत अहम मुद्दे पे थी, स्पेशल एक मुद्दा था शिक्षा और गरीब बच्चा कैसे पढ़ सकता है, स्कूल क्यों नहीं आता, ये मुद्दे पे बातचीत थी। उम्मीद करती हूँ आपको ये बातचीत अच्छी लगी होगी। तो आज के लिए बस इतना ही, मैं फिर मिलती हूँ ऐसे ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।